गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सभी। Latest Exam GK में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। तो आज की जो क्लास है हमारी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्लास है। इसके अंदर हम 45 प्रश्न करेंगे और लास्ट में आपको एक चैलेंजिंग प्रश्न भी दिया जाएगा। आप सभी ने वो प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में देना है। चलिए पहला प्रश्न देखिए। अगर कोई भी नया साथी जुड़ता है प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए पहला प्रश्न देखिए, पश्चिमी Hindi का संबंध किस अपभ्रंश से माना जाता है? क्या उत्तर जाएगा? शौरसेनी। ठीक है, क्या हो जाएगा? शौरसेनी। शौरसेनी जो भाषा जो पश्चिमी Hindi के अंदर शौरसेनी से जो निकली है, कौन कौन सी भाषाएं हैं? ब्रज भाषा, कन्नौजी, बुंदेली, बांगरू। ठीक है, ये इस प्रकार की जो पश्चिमी Hindi या खड़ी बोली में आती हैं। चलिए अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर दो है, अपभ्रंश भाषा का समय क्या है? इसमें से जल्दी से उत्तर चुनेंगे, क्या उत्तर जाएगा? देखिए अपभ्रंश जो भाषा का समय माना जाता है वो माना जाता है 500 ईस्वी से 1000 ईस्वी तक। ठीक है, विकल्प नंबर क्या हो जाएगा? बी सही हो जाएगा। अपभ्रंश के प्रसिद्ध साहित्यकार हेमचंद का समय क्या माना जाता है? ठीक है, क्या माना जाता है? बारहवीं सदी मानी जाती है। हेमचंद्र जी के द्वारा लिखा गया ग्रंथ कौन सा था? शब्द अनुशासन। ठीक है, क्या था? शब्द अनुशासन। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर चार है, संदेश रासक के रचयिता इनमें से कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है संदेश रासक। ठीक है, बहुत बढ़िया, शब्द अनुशासन। क्या उत्तर जाएगा इसका? अब्दुल रहमान। ठीक है, विकल्प नंबर क्या हो जाएगा? बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, उक्ति व्यक्ति प्रकरण। एग्जाम में अक्सर ये पूछा जाता है आपसे, उक्ति व्यक्ति प्रकरण किसके द्वारा लिखा गया था? दामोदर शर्मा जी के द्वारा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, मिश्र बंधुओं के अनुसार ब्रज भाषा का सर्वप्रथम Hindi कविता में प्रयोग किसने किया है? बताएं। बल्लभाचार्य है, शारंगधर है, हेमचंद या फिर जोइंदु। प्रश्न नंबर छह का क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर क्या हो जाएगा? बी सही हो जाएगा, शारंगधर। ठीक है, शारंगधर जी के द्वारा कौन सी रचना लिखी गई थी? हमीर रासो। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर सात है, शुद्धाद्वैतवाद के प्रवर्तक इनमें से कौन है? कौन है शुद्ध, कौन है? जल्दी से बताएंगे। देखिए यहाँ पर ऑप्शन मेरे ख्याल से नहीं दी गई है, पुहकर दिया गया है। यहाँ पर आप कर लीजिए बल्लभाचार्य। ठीक है, क्या उत्तर जाएगा इसका? बल्लभाचार्य हो जाएगा। ठीक है, विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा, बल्लभाचार्य। अगर बात करें चैतन्य महाप्रभु की, तो इन्होंने गौड़ीय संप्रदाय की स्थापना की थी। ठीक है, गौड़ीय संप्रदाय में किसकी उपासना की जाती है? कृष्ण की। ठीक है, ये भी नोट कर लीजिए, काफी महत्वपूर्ण है। निम्बार्काचार्य के संप्रदाय का बात करें तो द्वैता द्वैतवाद इनका संप्रदाय था। रामानंद जी की बात करें तो रामानंद जी का जो संप्रदाय था रामावती या फिर रामानंदी नाम से था, ठीक है। और जो रामानंद जी का जो संप्रदाय है अभी इस समय पर भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें जो वैष्णव सन्यासी या साधु संत हैं, ठीक है, इनका एक बहुत बड़ा यानी कि सबसे बड़ा जो जमात जो है इन्हों की रामानंदी और रामावत संप्रदाय में है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर आठ है, अष्ट छाप के संस्थापक कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ये तो पूछा ही पूछा जाता है। क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर सी, ठीक है, गोस्वामी विट्ठलनाथ जी के द्वारा अष्ट छाप की स्थापना की गई थी। कब की गई थी? पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में की गई थी, ठीक है। कितने इसमें शिष्य रखे गए थे? आठ रखे गए थे। बहुत बढ़िया। अगर और भी डिटेल में अष्ट छाप के बारे में पता है तो सभी लिख दीजिए अच्छे से, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर नौ है, मदनाष्टक के रचयिता। मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है ये, किसके द्वारा लिखी थी? मदनाष्टक किसके द्वारा लिखी गई? रहीम के द्वारा, ठीक है। किसके द्वारा लिखी गई थी? रहीम के द्वारा। बहुत बढ़िया। चलिए रहीम की रचनाएं भी करेंगे हम। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर दस है, राहुल वेल किसकी कृति है? आप सभी को यह प्रश्न आना चाहिए, राहुल वेल किसकी कृति थी? जल्दी से उत्तर चुनेंगे, क्या हो जाएगा? रोड़ा कवि के द्वारा, ठीक है। कौन से? रोड़ा कवि के द्वारा। बहुत अच्छा। लल्लू लाल जी की कौन सी थी? जल्दी से बताएंगे। लल्लू लाल जी की महत्वपूर्ण रचना कौन सी थी? बहुत अच्छे, चंपू काव्य है। प्रजा हितैषी पत्र के संपादक इनमें से कौन है? मुंशी इंशा अल्लाह खान, राजा लक्ष्मण सिंह, प्रताप नारायण मिश्र या फिर राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। प्रजा हितैषी कौन होंगे? राजा लक्ष्मण होंगे, ठीक है। विकल्प नंबर क्या हो जाएगा? बी सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर बारह देखिए, इनमें से किस Hindi पद्य में रघुवंश का अनुवाद किया गया है? बताएं जल्दी से, किसके द्वारा किया गया है? राजा लक्ष्मण सिंह जी के द्वारा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर तेरह है, इनमें से कौन सी बोली पश्चिमी Hindi की है? बघेली, बांगरू, मैथिली या फिर मेवाती। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बताएंगे सभी। आपको डायरेक्ट ऐसे ही प्रश्न पूछा जाता है। क्या उत्तर जाएगा? बांगरू, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया था, है ना, ब्रज भाषा, कन्नौजी, बुंदेली, ये सभी खड़ी बोली पश्चिमी में आती हैं। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर चौदह है, भक्तमाल के अनुसार रामानंद के कितने शिष्य हैं? सबसे पहले आपको पता होना चाहिए भक्तमाल किसकी रचना है, ठीक है, नाभादास की। और इसमें कितने शिष्य हैं?
बारह शिष्य हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर पंद्रह है, उज्जवल नीलमणि, ठीक है, उज्जवल नीलमणि का क्या होगा? रूप क्या होगा? उज्जवल होगा। तो विकल्प नंबर क्या जाएगा प्रश्न नंबर पंद्रह का? ए सही हो जाएगा, रूप गोस्वामी। बहुत अच्छे। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर सोलह है, बरवे नायिका भेद किसकी रचना है? बिहारी, रसलीन, सुरती मिश्र या फिर रहीम? क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर डी सही हो जाएगा, ठीक है। आप सभी ने सिर्फ बरवे नायिका भेद नामक रचना ही इनकी सुनी है। अच्छा, रहीम का पूरा नाम क्या था? नोट कर लीजिएगा, अब्दुल रहीम खाना खां, ठीक है। और ये अकबर के नौ रत्नों में से संबंधित थे। अगर इनकी रचनाओं की बात करें तो इनके द्वारा रहीम रत्नावली नाम से रचना लिखी गई थी, ठीक है, रहीम रत्नावली, रहीम विलास, रहीम विलास नाम से रचना की गई थी, रहीमन विनोद, ठीक है, रहीमन कवितावली और रहीमन चंद्रिका, रहीमन शतक, ठीक है। नोट कर लीजिए आप, ये दो चार रचनाएं हैं रहीम जी की, ठीक है। मुझे पता है कि आप सभी ने ये रचनाएं शायद नहीं नोट की होंगी पहले या नहीं लिखी होंगी, तो लिख लीजिए रहीम रत्नावली, रहीम विलास, रहीमन विनोद, रहीमन कवितावली, रहीमन चंद्रिका तथा रहीमन शतक नाम से इनकी रचनाएं हैं। हाँ जी, बरबे रामायण तुलसी पर लिखी तुलसी जी ने, बहुत अच्छे। चलिए अगला देखिए, अगला प्रश्न है। अच्छा, अगर इनकी बात करें कि ये किस प्रकार की जो मतलब इनका भक्ति भाव कैसा था, ठीक है, किस प्रकार की ये रचनाएं लिखते थे, तो श्रृंगार, नीति और भक्ति से संबंधित इनकी रचनाएं होती थी रहीम जी की। प्रश्न नंबर सतारह देखिए, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना किस सप्तक के कवि हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप सभी को मैंने तार सप्तक की ट्रिक करवाई हुई है, ठीक है, और उस तार सप्तक को आप सभी ने अच्छे से करना है। अगर किसी को सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जो कि तीसरे सप्तक के कवि थे, ठीक है, आप सभी को अगर वो ट्रिक पता है तो जल्दी से ट्रिक भी लिख दीजिए कमेंट बॉक्स में। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर अठारह, नाटक जारी है कविता संग्रह के रचयिता कौन है? कौन है? नाटक जारी है, किसका नाटक जारी है? लीला का, ठीक है, लीलाधर जंगूड़ी के द्वारा ये रचना लिखी गई थी। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर उन्नीस है, अष्टछाप की स्थापना कब हुई थी? अभी बताया था पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुई थी, ठीक है, कब हुई थी? पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर बीस है, विरह बारिश के रचयिता कवि कौन है? देखिए, विरह की बारिश किसके द्वारा हुई थी? विरह की बारिश में इंसान क्या हो जाता है? बिल्कुल पागल हो जाता है, बोधा हो जाता है, ठीक है, विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, बोधा।
चलिए, इसलिए प्यार के चक्कर में नहीं पड़ना, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, इनमें से धूमिल की कृति कौन सी है? ठंडा लोहा, बावरा अहेरी, धूप के धान या फिर सड़क से संसद तक क्या है? धूल ही धूल है। तो विकल्प नंबर क्या जाएगा? डी सही हो जाएगा। धूमिल की रचना कौन सी है? संसद से सड़क तक। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, एकदम परफेक्ट आंसर चल रहे हैं, बहुत जबरदस्त। दिनकर को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? किस पर मिला था? देखिए संस्कृति के चार अध्याय पर तो इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, लेकिन इन्हें उर्वशी पर क्या मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ बहत्तर में, ठीक है। बहुत अच्छे। देखिए यही एंथुसियाज्म चाहिए आपका, जो आप डायरेक्ट देखते ही प्रश्न उत्तर दे रहे हैं, इससे आपका कॉन्फिडेंस जो काफ़ी ज़्यादा कम हो रखा था, जो सोच रहे थे कि भी मुझे आता है लेकिन पता नहीं भी एग्ज़ाम में कैसा होगा, तो आपके लिए अब ये वाली सीरीज़ रामबाण साबित होगी। वीडियो चैनल पर अपलोड है, प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं। झरना को छायावाद की प्रयोगशाला किस आलोचक ने माना है? किसने माना है? जल्दी से बताएंगे। आचार्य नंद दुलारे लाल वाजपेयी ने माना है, ठीक है। विकल्प नंबर क्या हो जाएगा? डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, काल क्रम की दृष्टि से आरोही क्रम में आपने इन्हें व्यवस्थित करना है। तो देखिए सबसे पहले क्या था? बंगदूत, ठीक है, Hindi प्रदीप, ब्राह्मण, फिर हंस। तो विकल्प नंबर क्या हो जाएगा? सी सही हो जाएगा प्रश्न नंबर चौबीस का। प्रश्न नंबर पच्चीस देखिए, यहाँ पर मुख्यार्थ में बाधा उपस्थित होने पर कौन सी शब्द शक्ति कार्य आती है? बताएं जल्दी से। आप शब्द शक्तियों से थोड़ा सा टॉपिक जरूर कीजिएगा। पच्चीस का क्या हो जाएगा? लक्षणा, ठीक है, विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। देखिए यहाँ पर आपकी तैयारी का पता लगता है कि आपने कितनी तैयारी की हुई है। शिव शंभू का चिट्ठा किसका है? बताएं जल्दी से। देखिए अब यहाँ पर आपको देखिए ये दोनों तो नहीं होंगे। अब यहाँ पर बाल मुकुंद गुप्त और बाल कृष्ण भट्ट दिए गए हैं, लेकिन आपने क्या शिव शंभू के चिट्ठे क्या करने हैं, क्या करेंगे बताएं जल्दी से। बहुत बढ़िया, बाल मुकुंद गुप्त जी के द्वारा ये लिखी गई थी, ठीक है। शिव शंभू के चिट्ठे आपने क्या रखने हैं? गुप्त रखने हैं, ठीक है, क्या रखने हैं? गुप्त रखने हैं। बहुत बढ़िया। जैसे पहले के टाइम में, पुराने टाइम में चिट्ठियां चलती थी, एक दूसरे को देते थे, है ना, और उसे उन चिट्ठियों को गुप्त भी रखते थे। इसी तरह से आपने भी क्या रखना है, शिव शंभू का चिट्ठा क्या करना है, गुप्त कर देना है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर सत्ताईस है, निम्नलिखित में से कृतियों को रचना काल के आरोही क्रम में आपने व्यवस्थित करना है। तो देखिए दोस्तों कौन सी है, प्रिया प्रवास उन्नीस सौ चौदह में लिखी गई थी, है ना, साकेत उन्नीस सौ इकतीस, कामायनी उन्नीस सौ छत्तीस।
आपको कई बार कामायनी का 1935 भी दे दिया है ऑप्शन में, तो अगर ऐसा ऑप्शन आ जाता है तो वहाँ पर आप 1935 भी लगते हैं, ठीक है, नहीं तो 1936 है। लोकायतन लिखी गई थी, ये सभी बताएंगे लोकायतन कब लिखी गई थी और लोकायतन किसके द्वारा लिखी गई थी, पंत जी के द्वारा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर 28 है, कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? अच्छा देखिए जो लोकायतन है, ठीक है, लोकायतन जो रचना है पंत जी की, ये एक विचार प्रधान महाकाव्य है, ठीक है, और ये दो खंडों में विभाजित है। अगर बात करें पहले खंड की तो उसमें चार अध्याय हैं और दूसरे खंड की बात करें तो उसमें तीन अध्याय हैं, तो आप ये भी नोट कर लीजिएगा, ठीक है। विचार प्रधान महाकाव्य है। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? 1800 ईस्वी में हुई थी, ठीक है, विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, कवि वचन सुधा का संपादन संपादक कौन था? संपादन कौन संपादक कौन था? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के द्वारा कवि वचन सुधा जो पत्रिका है संपादित की गई थी। सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन कब शुरू हुआ था? बताएंगे सभी, कब शुरू हुआ था सरस्वती पत्रिका का संपादन? ये हुआ था 1900 ईस्वी में, ठीक है। आपको कंफ्यूज करने के लिए क्या दिया गया है, 1903 ईस्वी भी दिया गया है, तो आप इसके चक्कर में मत फंसिएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर तो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने इनका जो संपादन शुरू किया था, ठीक है। आपसे प्रकाशन वर्ष पूछा गया है तो आपने 1900 ईस्वी लगाना है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर 31 है, कबीर दास के मरने पर उनकी गद्दी किसको मिली? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कबीर दास के बाद उनकी गद्दी किसे मिली थी? बहुत अच्छी, किसे मिली थी? धर्मदास जी को, ठीक है। अच्छा, आप सभी बताएंगे धर्मदास जी ने कबीर दास की रचनाओं का संकलन किसमें किया था, ये भी बताएं, और कबीर दास की रचनाएं भी बताएंगे सभी के सभी। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में निम्न को काल के आरोही क्रम में आप सभी व्यवस्थित करना है। इसका क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, ठीक है। निहार 1930 ईस्वी में लिखी गई थी, रश्मि 1932 में, निहार जो नीरजा थी 1934 में, तथा सांध्य गीत की बात करें तो 1936 में। निम्नलिखित नाटकों में काल के आरोही क्रम में आप सभी ने व्यवस्थित करना है, तो इसका क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले भारत दुर्दशा, चंद्रगुप्त सिंदूर की होली तथा आधे अधूरे। चलिए प्रश्न नंबर 34 देखिए, इनमें से कौन किस लेखक ने शरद चंद्र की जीवनी लिखी है? देखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। किसके द्वारा लिखी गई थी? विष्णु प्रभाकर जी के द्वारा लिखी गई थी, ठीक है। विकल्प नंबर क्या हो जाएगा? सी सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए, कवि की अनुभूति का साधारणीकरण किसने माना है? नागेंद्र ने, रामचंद्र शुक्ल, बाबू श्याम सुंदर दास या फिर अभिनव गुप्त ने? क्या उत्तर जाएगा? कवि की अनुभूति का साधारणीकरण किसने माना है? चलिए इसका उत्तर क्या जाएगा? विकल्प नंबर ए हो जाएगा, डॉक्टर नागेंद्र के अनुसार। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, चलिए प्रश्न नंबर 36 का देखिए, इनमें से कौन सा भाव संचारी भाव नहीं है? प्रश्न नंबर 36 का क्या उत्तर जाएगा? इसमें से संचारी भाव कौन सा नहीं है? शोक नहीं है। ठीक है, विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा। आप इसे अच्छे से कर लीजिएगा क्योंकि परीक्षा में एज it is प्रश्न पूछा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर सैंतीस है, इनमें से कौन सा नाटक मोहन राकेश का नहीं है? आधे अधूरे किसका है? मोहन राकेश का है। आषाढ़ का एक दिन मोहन राकेश का ही है। लहरों के राजहंस ये भी क्या है? मोहन राकेश जी का है। बहुत अच्छे, चलिए तो क्या उत्तर जाएगा इसका? आठवां सर्ग किसके द्वारा लिखा गया था? जल्दी से बताएं, आठवां सर्ग किसके द्वारा लिखा गया था? सुरेंद्र वर्मा जी के द्वारा। बहुत अच्छे, चलिए अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर अठतीस है, कौन सा पात्र चंद्रगुप्त नाटक का इनमें से नहीं है? बताएं, कार्नेलिया, मंदाकिनी, अलका या फिर कल्याणी। क्या उत्तर जाएगा इसका? मंदाकिनी। ठीक है, विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर उनतालीस है, हृदय की मुक्ता व्यवस्था को रसादशा किसने माना है? नागेंद्र, धर्मवीर भारती, मम्मट जी या फिर लक्ष्मी नारायण मिश्र जी ने? क्या उत्तर जाएगा? देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ऑप्शन में गड़बड़ है, ठीक है, यहाँ पर धर्मवीर भारती नहीं आएगा, यहाँ पर आपको आचार्य रामचंद्र शुक्ल आएगा। ठीक है, क्योंकि ये हृदय की मुक्त व्यवस्था, मुक्त अवस्था को रसादशा किसने माना है? शुक्ल जी ने माना है। ठीक है, ये सही कर लीजिएगा। हाँ जी, शुक्ल आएगा इसका आंसर प्रश्न नंबर उनतालीस का, सभी इसे नोट कर लेंगे। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। प्रश्न नंबर चालीस, आठवां सर्ग नाटक के रचयिता कौन है? अभी आप सभी ने बताया है कौन है? सुरेंद्र वर्मा है। ठीक है, बहुत अच्छा, सभी ने बहुत अच्छे से परफेक्टली आंसर दिए हैं और ये काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेसिव है कि आप सभी इतने परफेक्टली तौर पर क्या है आंसर दे रहे हैं। प्रश्न नंबर इक्यालीस देखिए, आप देखिए परिभाषिक शब्दावली आपको आ चुकी है। इस प्रकार के जो प्रश्न हैं आपको डायरेक्ट ऐसे ही परीक्षा में पूछे जाते हैं। पहला देखिए, दोहराने की प्रणाली या फिर नकल के लिए सटीक अंग्रेजी शब्द आपका क्या हो जाएगा? ऑफिसर, डुप्लीकेटिंग, लोड या फिर प्रोप्रेटर। बहुत अच्छे, डुप्लीकेटिंग। ठीक है, विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, डुप्लीकेटिंग आएगा इसका। अब आपसे पूछा जाएगा यहाँ पर आपको क्या है, आपको ऐसे भी ये प्रश्न दे दिया जा सकता है, या फिर आपको क्या डुप्लीकेटिंग ऊपर दे दिया जाएगा और यहाँ पर क्या आपको नीचे कुछ शब्द दे दिए जाएंगे, तो आपने वहाँ पर जहाँ पर भी दोहराने की प्रणाली या फिर नकल दिया गया है वहाँ पर आपने सही उत्तर चुनना है। अगला प्रश्न देखिए, इंसिडेंटल के लिए सटीक जो Hindi शब्द कौन सा होगा? निर्देश, आकस्मिक, आदेश या फिर अनुदेश। इंसिडेंटल, बहुत बढ़िया, आकस्मिक, ठीक है। इंसिडेंटल क्या होगा? आकस्मिक हो जाएगा। प्रश्न नंबर 43, सुधार करना या फिर आंसू रचना के लिए सटीक अंग्रेजी शब्द इनमें से कौन सा होगा? ऑफिसर, इम्प्रोवाइजेशन, लोड या फिर प्रोप्रेटर। क्या उत्तर जाएगा इसका? जल्दी से बताएंगे। सुधार करना या फिर आशु रचना, बहुत बढ़िया, क्या उत्तर जाएगा? इम्प्रोवाइजेशन, ठीक है, इम्प्रोवाइजेशन, बहुत अच्छे। प्रश्न नंबर 44 देखिए, सुपरिटेंडेंस के लिए सटीक जो शब्द आपने चुनना है, निर्देशक, अधीक्षक, आदेश या फिर अनुदेश। क्या उत्तर जाएगा इसका? विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, ठीक है, अधीक्षक। अगर यहाँ पर आपको देखिए देख रेख आ जाए, जांच आ जाए अधीक्षक की जगह, तो आप वहां पर भी उसको सही उत्तर लगाएंगे। चलिए अगला प्रश्न देखिए, रिमाइंडर के लिए सटीक शब्द आपने चुनना है। रिमाइंडर के लिए कौन सा होगा? निर्देशक, अनुस्मारक, आदेश या फिर अनुस्मारक। यहाँ पर अनुस्मारक दो बार दे दिया गया है, ठीक है, तो अब आप यहाँ पर आंसर डी भी लगा सकते हैं, ठीक है, बी और डी ये दोनों ही हो जाएंगे अनुस्मारक, ठीक है। तो क्या उत्तर जाएगा? विकल्प नंबर बी हो जाएगा, बी और डी सेम है। आपके जो 45 प्रश्न पूरे हो चुके हैं, ठीक है, तो आपका अब नया जो क्वेश्चन है जो कमेंट बॉक्स में आपने बताना है, ठीक है, री एप्रोप्रिएशन का जो सटीक शब्द कौन सा होगा, ठीक है, आपको विकल्प दिए हैं निर्देश, पुनः विन-, विनियोग, आदेश तथा अनुदेश। आपने यहाँ पर उत्तर नहीं देना है, ठीक है, यहाँ पर ये 46वां प्रश्न भी नहीं है, आपके 45 प्रश्न कंप्लीट हो चुके हैं। कमेंट बॉक्स में आपने करना है, ठीक है, आफ्टर क्लास जो कमेंट बॉक्स आपका बना हुआ है वहाँ पर आपने ये करना है, ठीक है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।